हेलो फ्रेंड मैं हूँ आपको दोस्त पंकश कुमार और आपका स्वागत है एक बहुत ही मजदा टूडल में आज हम तो इफेक्ट दिखने वाले हैं और बहुत ही कॉमन इफेक्ट है जो साधी के फोटो में यूज़ किया राता है इस्टूडियो वाले इफेक्ट को दिखा के फोटो को बहतर बनाते हैं तो आज हम यह देखेंगे कि एफेक्ट क्रेट करते हैं इफेक्ट बनाने का दो तरीका है पहला यह एक फोटो को ब्लैक्ट करके उसके जो जो कपड़े पहने हैं उस करेक्टर ने उस करेक्टर के को color छोड़के बागी body और बागी हर चीज को black and white कर देते हैं और दुसरा तरीका जो है वो यह है कि character ने जो jewelry पहने उसे color छोड़के बागी सब को black and करते हैं यह effect बहुत ही common है जो आपको बहुत जाद देखने मिल जाएगा यह उसका कि जो जो चीज लाल है उनके body में जो पहना गया है जो जो चीज लाल पहना गया है उस चीज को color छोड़के बागी हर चीज को यहां grace clip में अलग देते हैं यह और एक example है यह editing बहुत अच्छा editing है मैंने पहले कहा था इससे पहले जो टूटल पहाया था यहां पर बहुत समयद है और जो बॉड़ी का जो color है वो बहुत डिसरीट है इससे क्या है दोन में contrast आ रहा है बहुत संदर contrast और यह effect वह वाके में बहुत संदर effect है आप से try कर सकते है इससे पहले मैंने यह tutorial मैं था जिसमें मैंने इस photo को करना दिखाया था Hollywood style में थोड़ा पर यहां पर हलो जो भी करने वाले एक photo complex है और यह करने में थोड़ी से परिसानी होगी पर उतना मुश्किल नहीं करने में आप इसे बहुत आसानी से कर सकते है अगर आपने इसके पहले वार tutorial ने देखा तो मैं advice करूंगा कि आप उसे देखे तो आपको एक concept जो है वो clear हो जाएगा और यह concept कहां स आया है मैंने उस tutorial के beginning में यह discuss किया था कि यह effect आया कहां से है इसका history क्या है अगर आपको इंट्रेश्ट आ जाने में तो आप वहाँ यह check कर सकते हैं तो चलिए आज कम tutorial सुरू करते हैं तो यह हमारा image है आप देखे इसका input यह था और हमारा output यह था तो इसके बाद हम आप एक काम करते हैं सब लिए को डिल कर देते हैं और अपना काम सुरू करते हैं तो सबसे पहले हमारा काम यह रहेगा कि हमें इस photo को grey skill में convert करना है grey skill में convert करना बहुत easy है एक shortcut होता है control shift u उससे आप image को grey skill में convert कर सकते हैं पर यहाँ पर यहाँ पर वह नहीं करना है जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से एक tools का option खुलेगा यहाँ पर आपको select करना है gradient map जो second last option है यहाँ पर आप देखें इससे आप select करेंगे मैंसे select किया select करने के बाद आप इस portion पर क्लिक करेंगे तो आपका यह खुल जाएगा normal gradient editor इसमें से आप पहला चूस करेंगे और ok प्रेस करेंगे यह करने के बाद आपका image कुछ ऐसा दिखेगा पर अगर आप destitute करते control shift u इसका shortcut है तो आपका image ऐसा नहीं देखता वह बहु अब सबसे पहला मेरा काम है selection लाने का तो यहां पर आप देखे यहां पर अलग अलग parts है जिसे हमको color छोड़ना है जैसे कि इनका dress इनका jewelry और यहां पर जो design है इसे क्या कहते है मुझे नहीं पता तो इस चीज़ें को हमें color छोड़ना है और आप चाहे तो और एक activity की प्रेट करता है कि आप किस चीज़ को color करना चाहते है और किस चीज़ को color करना नहीं चाहते है तो सबसे पहले मैं pen tool लेके इस area का इस पार्ट का इस तरुका पार्ट का एक selection बनाऊंगा क्योंकि यहां पर मुझे लगता है कि मुझे selection बनाए काम करने में easy होगी तो मैं मैं यहां के लिए एक selection बनाता हूँ इसके लिए मैं advise दूंगा कि जब आप selection बना रहे हो तो यहां पे आप इसके off कर सकते हो ताकि आपको दीखे कि आपको इसका address कहां तक गया है इस portion तक इसका address है जो मिझे ऐसे करने से नहीं दिख रहा है तो मैं इसे off करके एक normal सा selection माता हूँ pen tool से अगर आपको pen tool यूज कर नहीं आता है तो मैं एक tutorial में आया था change background advance वहां पे आप pen tool का use पूरी तरह जा सकते है यह pen tool जो है वह बहुत कमाल का tool है और यह photoshop का बहुत ही important role है अगर आप इसे सीख जाएंगे तो बहुत अच्छे चीज बना सकते है तो सबसे पहले मैं इसे इसका section बनाता हूँ अभी मैं यह selection tutorial के बना रहा हूँ इस लिए तो हमें rough बनाओंगा पर आप जब बनाए तो इसे बिल्कुल perfect बनाए ताकि आपका image बहुत अच्छा दिखे यह effect आप बहुत जगा यूज कर सकते हैं जैसे आपका sister का photo हो साधी का photo हो उसे लेके आप इसे एड करके उसे video कराके अपने घर में ला सकते हैं तो बहुत सुन्दर दिखता है यह बहुत लोग ने try किया है जो मेरे दोस्त ही है और effect वाकरी देखने लाइक होता है तो मैं यह selection मनाना हूँ कुछ-कुछ areas में आपको थोड़ा confusion होगा क्या किया जाए मैं वह बार हर चीड नहीं होता है और बाद में से change कर सकता है ऐसा नहीं कि एक बार कर दिया फिर कुछ नहीं हो सकता बहुत हता कर दिया जा सकता है इसलिए मैं pen to use करता हूँ तो आप देखे कि मेरा basic selection complete हो गया है यह selection बहुत अच्छा नहीं है पर यहां पे हमको दिखाने के लिए काफी है यह करने के बाद selection complete होने के बाद हम प्रेस करेंगे control enter pen to use करने के बाद path को selection में convert करने के लिए हमें use करना पड़ता है control enter control enter प्रेस किया तो देखें यहां पर selection बन गया है अब हम यहां पर तुरह feather देंगे feather आपको मिल जाएगा select modify feather इस feather को हम देंगे दो के आसपास दो काफी रहेगा ओके अब इसके बाद मैं इसे on करता हूं on करने के बाद यह जो portion है जहां white हो गया है इसे हम mask करते है मैं यहां click करूंगा click करने के बाद अब जो selection है उसमें fill करूंगा black से तो वह तो बहुत simple है alt backspace दाओंगा क्योंकि यह जैसे यह color इस selection में fill हो जाएगा इस mask पर देखते होता है कि नहीं alt backspace तो आप देखे हमारा जो selection था वह अपने color पर आ गया है यह काम किसरा से कर रहा है mask कैसे काम करता है अगर मैं mask का basic concept कभी बनाऊंगा future में तो दिखाऊंगा कि mask कैसे काम करता है तो यहां मैंना यह त्या करूंगा brush tool में जाओंगा brush tool लिया इसका check कर लूँगा hardness of feather hardness रखता हूं 50 के असपास और size वह आपके कर रहेगा यहां पर मैं से इसके उपर paint करना होगा मुझे white paint करना होगा कि black paint करने से यह color वापस आ गया मतलब यह color वापस आ गया तो इसके उपर हम white paint करेंगे तो फिर स आप गया पुजाएगा यही बहुत ही special feature मास्क का मास्क बहुत काम आता है मैं जरूर सिखाऊंगा आपको कि मास्क होता क्या है कैसे काम करते मास्क से तो यह अब ठीक है अब मुझे better लग रहा है पर आपको कुछ अलग लगता है तो आप अभी कुछ ट्रै कर सकते हैं इसक कुछ गलती होगा तो मैं इसे फटा फट यहां पर ब्लैक मिंट करूंगा ब्लैक लेता हूं अब ब्रस को बढ़ा कर लेता हूं सब्सक्राइग देखे किना सिंपल है यह यह टेकनिक मुझे बहुत पसंद है आप इस बार एक बार यह टेकनिक करने लगेंगे तो आपको औ बहुत तरीका होता है पर यह टरीका बहुत बैश्ट में से एक है इसे थोड़ टाइम लेकर लिए तो आपका इफेक्ट बहुत सुन्दर आएगा तो हमने यहां तक कर लिया अब मैं और आगे करूंगा देखें यहां छुड़िया है मैं यहां कर लेता हूं आपको थोड़े सबर से काम करना हुआ इसमें मैंने देखें इसमें इसको कलर किया है पर इसके में डिटेल नहीं है जैसे यहां पर देखें इस तरह तो अजी दिख रहा है तो मैं काम करूंगा अब मैं वाइट लूँगा और ब्रस को बहुत चोटा कर लूँगा बहुत चोटा कर लूँगा और देखें यहां पर मैं डिटेल किसे लाऊंगा मैं जो एक्स्ट्रा हो गया है उसे डिट कर दूँगा इस तरह से आप काम को और बैतर बना सकते हैं मैंने आपको दो टेक्टी दिखाया ऐसे करने का आपको जो पसंद है वह कर से या पेंडू स्टेट करें या सीधा ब्रस करें तो इस तरह से हम काम कर सकते हैं अब मेरा स्रीप यह बाकी रहा मुझे यहां लेना होगा ब्लैक अगवा कि इससे बसे क्लिक करूंगा तो यह वह सह जाएगा बहुत सुंदर दिखता है हमारी बेसिक था अगर आप चाहते हैं और कुछ इंब करना जैसे आईस तो भी कर सकते हैं बहुत मुपल रहे हैं बसे क्लिक करना है आपको ऐसी इसस तरह से तो यह जाए पर मैं यहां लिफ्ट को नहीं चाहूंगा आपका प्रस्नल रिफ्रेंस है आप जहां चाहे कर सकते हैं जहां चाहें नहीं कर सकते हैं तो मैं यहां पर वाइट पेंट करना हो इसे हडाने क्लिए वाइट लेकर मैं इसे पेंट करता हूं आ इसको बिरा देता हूं तो दोस्तो यही थामार टूटल आज़का आई होप करके प्रसंद आया होगा आप शे ट्राइ करे मेरे फेस्बूक के पेज में अप्लोड करे मैं उसे देखूंगा कमेंट करूंगा नेक्स्ट टूटल साथ प्री मुलाकात होगी तब तक लिए गुडबाई केप लर्निंग कीप वाचिंग